मेरे ना फ़ोन में ज़ोर ज़ोर से अलार्म बजने लगा और मुझे एक नोटिफिकेशन मिली, पॉपअप नोटिफिकेशन मिली कि इस चीज़ को रिमूव कर दो, इसमें आपके फ़ोन के लिए ख़तरा है और इसमें virus है। So hey guys, this is Preet और आप देख रहे हो Preet tech tips YouTube channel. आज की जो हमारी वीडियो है वो है कि हम अपने फ़ोन में अलग से सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करें antivirus या फिर हमारे फ़ोन में पहले से होता है। जैसे आपको पता है मैं जो भी वीडियोस लेके आता हूँ वो मेरी खुद से एक्सपीरियंस की हुई वीडियोस होती हैं, ठीक है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक का ज़रूर देखना। आपको पता है मतलब मैं आपको कभी गलत गाइड नहीं करता, ठीक है। लेकिन वीडियो आपको स्टेबल तरीके से शुरू से लास्ट तक स्टेप बाय स्टेप देखनी होती है, ठीक है। तो अगर आप स्किप करके आगे चले जाओगे तो आपको मतलब कोई फ़ायदा नहीं होगा, ठीक है। मेरे पास है realme का फ़ोन, ओप्पो भी सेम ही होता है, ठीक है, दोनों का एक ही ब्रांड है, मतलब नाम अलग अलग हैं। तो इनमें सॉफ्टवेयर हमें कौन सा इंस्टॉल करना चाहिए या फिर प्री इंस्टॉल पहले से आते हैं या नहीं, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं, जी हाँ, हमें सॉफ्टवेयर इंस्टॉल नहीं करना चाहिए antivirus अलग से। इसमें पहले से ही प्री इंस्टॉल एक फ़ोन मैनेजर के नाम से एप्लीकेशन आती है। बहुत सारे लोगों को पता होगा, बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा। मेरे साथ क्या हुआ, मैं जा रहा था तो सडनली मेरे फ़ोन में बहुत लाउडली एक अलार्म बजा और मुझे एक पॉपअप मैसेज आया और बताया कि इस सॉफ्टवेयर में आपके virus है, आप इसको तुरंत रिमूव कर दीजिए, ठीक है। तो फिर मैंने स्क्रीन रिकॉर्ड की, मैं आपको आगे चल के दिखा भी देता हूँ, और फिर मैंने उसको मैनुअली रिमूव कर दिया। वीडियो है बहुत छोटी सी लेकिन बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और इस चीज़ से कैसे बचना चाहिए हमें, virus हमारे फ़ोन में आता है, कहाँ से आता है, कैसे बचना चाहिए, जी थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन मैं आपको दे देता हूँ। कुछ होता है ना कि कोई बम्पर आ गया या फिर कोई फेस्टिवल आता है हमारे यहाँ पे इंडिया में, कोई फेस्टिवल आ गया तो वो हमें व्हाट्सएप पे मैसेज आने शुरू हो जाते हैं कि ये चीज़ इतने में लीजिए, ये लीजिए, वो लीजिए। लिंक होता है, हम लिंक पे ओके करते हैं और वो अलाउ मांगता है हमारे गूगल क्रोम में या हमारे फ़ोन के वेब ब्राउज़र में जाके ओपन हो जाता है, तो हमारे फ़ोन की सारी डिटेल उनके पास चली जाती है अगर वो लिंक मतलब हैकर्स की तरफ से हो, ठीक है। और हमारे फ़ोन में virus इंजेक्ट हो जाता है, हमारे फ़ोन में virus आ जाता है, ठीक है। उस चीज़ को बचाने के लिए हमारे फ़ोन में एक खुद से उन्होंने, मतलब मेरे पास एंड्रॉयड 13 चल रहा है अभी, तो खुद से उन्होंने एक फ़ोन मैनेजर के नाम से एप्लीकेशन है, उसमें मैनुअली आप स्कैन करके भी देख सकते हो, ठीक है। उसको ओपन करोगे तो मतलब स्कैन virus कैसे, तो ऑटोमेटिकली भी होता है, ठीक है। तो आप मैनुअली भी करके देख सकते हो, वो ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करता रहता है। 24 घंटे आपके फ़ोन में वो चलता ही रहता है, जब तक आपका फ़ोन ऑन है वो चीज़ आपके फ़ोन की हर एक चीज़ पे मतलब निगाह रखे हुए है, आपके फ़ोन में virus नहीं आएगा। ये खुद से मेरे साथ हुआ है तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। तो आपने थर्ड पार्टी ऐप इंस्टॉल नहीं करने, और अगर किए हैं तो वो मतलब आपको वेरीफाई करके बताएगा कि ये सॉफ्टवेयर जो है वो रिस्की है या नहीं है, ठीक है। लेकिन मेरे को पहले उसने वेरीफाई किया था, रिस्की नहीं था। BT mono नाम से एक एप्लीकेशन है जो मैं मतलब यूज़ करता हूँ अपने वो वायरलेस माइक के थ्रू वीडियो बनाने के लिए। अब मैं नहीं यूज़ करता क्योंकि उसमें virus की मतलब मेरे पास नोटिफिकेशन आई तो मैंने उसको रिमूव कर दिया। मैं वीडियो की कोई स्क्रिप्ट वगैरह नहीं लिखता, जस्ट जो भी मेरे दिमाग में होता है, जो चीज़ मेरे साथ हो चुकी होती है, मैं उसकी चीज़ की वीडियो आपके लिए बना के ले आता हूँ। और थोड़ी बहुत बातें इधर की उधर, उधर की इधर भी हो जाती हैं, लेकिन वो सारी बातें आपके लिए फ़ायदेमंद होती हैं, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में। So thank you for watching.